रखा जी नमोश्कार नमोश्कार बदनमंत्री जी आपका बहुत धरनेवात शबार प्रोथ में आपना के सुपेच्छा जानाई आप एक बड़ा दाइत्व निभाने जा रही है इसे में कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है और आपका हाथ मेरे सर पे है मेरा संद है इसा है इन माताओ बहनों का हाथ मेरे सर पे है रेखा जी मुझे आपका मेसेज मिला था मैं यह था संभव कोशिस करता हूं कि बीजेपी कारकरताओं से बात करता रहूं मैं जानता हूं आप बंगाल की विपरित राजनितिक परिस्तितियों में प्रचार कर रही है जब आपका नाम गोशित हुआ तो क्या माहोल क्या था क्या लगा लूगों कर आपको क्या क्या परितितियों का सामना भी करना पड़ता होगा क्या हो रहा है मैं जड़ा पूरा चित्र समझना चाहता हूं हमारी साथ जो दूर गाटा ना गटी थी हम तो बहुत दूर बागगे साली हम सनिशकली का मावैन नहीं है पुरा बशीरा लगसभा का जो मावैन है सब एक सबानी तचारीफ होई है और हमारी साथ जो हुई उनकी तो जेल हुई एड़ी की आथ चला गया और हम चाहती है उ हम बोट दे पाएंगे साली की मावैन और भी खूश होगा और आपका बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि आप हमारे साथ आई मुझे पूरा विश्वास है आपकी बाद इलेक्शन कमिशन तक जरूर पहुंचेगी और इलेक्शन कमिशन सभी मत्दाता मत्दान कर पाए इसके लिए पूरा प्रभन करेगा और इलेक्शन कमिशन निस्पक्ष मत्दान हो इसके लिए हमेशा प्रतिवत होता है हम भी सरकार से सरकारों ने वहवार किया है लेकिन देखा जी जब यह आपका नाम गोशित हुआ आपको चुनावक में कंडिडेट बनाया वो जब समाचार मिला तो आपके पडोस में अडोस में और आप जी इतना बड़ी लड़ाई लड़ी हो सब में क्या मैसेज गया सबका कैसा पर को अब पर कोई दुष्मानि नहीं होगा जो किया उनके लिए उन्होंने मापी मांग रही है तो हमारे कोई उनका उपर कोई दुश्मानी नहीं है क्योंकि वो हमारे माबेन हमारी भाई बाप है हम तो सब के लिए लड़ेंगे क्योंकि उन्होंने हमारी लड़ रही है हम उनकी लिए लड़ेंगे जो जमीन जो सन्मान लोटाए जाए इसके लिए पूरा कुशिश रेखा जी अभी जो मैं सुन रहा हूँ आपको मुझे लगता है कि भारती जन्ता पार्टी ने आपको उमिद्वार बना करके बहुत बड़ा काम किया है क्योंकि राजनीती में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो ये कहें कि जिसने आपका विरोत किया उसका भी भला हो और मैं सुन रहा हूँ अभी तो आप चुनाव के मैदान में उत्री हो और आप कह रही हो कि TMC के जिन लोगों ने मेरे खिलाब किया है उनका भी अन्याय के खिलाब मैं लडूँगी ये आप बहुत बड़ी बात पता रही हो और मैं सच पता तो हूँ देश जब जानेगा कि रेखा पात्रा इस विचार के रखती हैं और सारा देश आप पर गरव करेगा मुझे बहुत अच्छा लगा आपके विचार सुन करते हैं रिखा जी मुझे पता लगा है कि बसीहाट में जनता विशेश रूप से महलाए ये आपको बहुत सने दे रही हैं और अब जब चुनाओं के मैदान में उतरी हैं तो आप क्या बातावरन है उनकी घर की बेटी हो मैं और उन्होंने मुझे चाहती है ये उनकर बहुत खूश हो मैं और इलेक्षन पर उतर के हमें लग रहा है उनका पूरा सापोर्ट मिलेगा मुझे और उन्होंने जब पुरा सपर्ट करेंगे तो ना हम उनके लिए और भी कुछ कर पाएंगे और हम भी गरीब गरीब करकी लड़की हों, किसी की घर की बेटी बहु हों तो यही बोलूँगा मेरे पती भी तामिल नाडू चेड़ना यूदर काम करती है हमारा फैमिली में बहुत दुख बहुत परिश्रम करके उनका हमारा संगसर चलती है तो हम चाहेंगे सबके लिए कुछ आइसे करेंगे जो बाहर ना जाना पड़े सबको इधर कंपानी मिले इधर काम करें और हमारा यहार से बेंगल से बाहर ना जाना पड़े इसलिए हम पूरा कवशिश करेंगे आपका ही जो आत्मे विश्वास है न आप जुरूर दिल्दी पहुचोगी और आप जुरूर चुनाव जित करके आओगी देखा जी संदेज खाली में आपने इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी है आप एक प्रकार से शक्ति स्वरूपा है आपने इतने ताकतवर लोगों को जेल बेच दिया आपको अंदाजा है कि आपने कितने बड़े साहस का काम किया है हमारा संदेज कली की मावेन की पुरा सापोट थी इसलिए हम यह कर पाई इस अप और उनकी सापट से आगे भी रास्ता चलेंगे हम और उनकी साथ लेकर चलेंगे रास्ते हम राम जी की तरह एक भाई एक बाप हमारी मिला है तो हम आपका छोटे बेटी की तरह हमारा साथ रहेगा रेकाई जी हम सब मिल करके माताव बेहनों के सम्मान के लिए और सिर्फ बशीराट ने पूरे बंगाल के लिए वहाँ के सम्मान के लिए वहाँ के गवरों के लिए हमारी लडाई हैं और आप एक मेहनत कश्क परिवार से हैं बहुत मद्दूरी करके गुजरा करती हैं और इतना बड़ा सालवजिनिक जीवन का जिम्मा मिला है बहुत बड़ा अंतर आया होगा लेकिन मैं आपको विश्वात दिलाता हूं कि मैं पूरी तरह आप लोगों के साथ रहूंगा व्यक्ति के द्रुप से भी मैं आप सबकी चिंता करूंगा रेका जी मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपका जो उच्छा देख रहा हूं वो मुझे बहुत प्रसंता हो रही है कि बंगाल तो सक्ति पूजा की भूमी है दुर्गा पूजा की भूमी है और आप उसी शक्ति का प्रिया है आप जिस मैनत से जिस हिंबत से काम कर रहे हैं वो बड़ी बात है संदेश खाली की महिलाओं के आवाज को देश के सामने उठाना ये कोई सामाने बात नहीं है और आपने जो साहस दिखाया है वो देखकर लग रहा है कि इस बार बंगाल के नारी शक्ति विशेस रूप से हमें आशिरवाद देगी बंगाल की उजवल बविश के लिए आशिरवाद देगी मैं जरूर कहूंगा कि जितना हो सके पस्चिम बंगाल के लोगों के बीच केंदर की बीजेपी सरकार के काम का इतनी बात जुरूर पहुंचाईए और अभी वहाँ जिस टीमसी पार्टी की सरकार है उससे तो लोग बहुत परिशान है बीजेपी सरकार की कितनी ही योजनाओ वहाँ टीमसी सरकार लागूई नहीं होने देती आप लोगों के बीच जाकर ये भी बताईए कि कैसे वहाँ की टीमसी सरकार सरकार की योजनाओं में करप्शन कर रही ह और अपना करप्शन चिपाने के लिए केंदर सरकार की युजनाओं के नाम भी बदल देती है पार्टी का एक-एक कारकरता आपके साथ है और मेरी आपको बहुत-बहुत शुपकामनाएं है सर, हमारा संदेशकली में तो अभी 2011 से बहुत चूरी कर रहा है तना चूराये जा रही है तो किसी की पुरा साधी नसर से वोट दिये जाती तो आज यह दिन ना देखना पड़ती हम लोग भी चाहती है पुरा साधी नेता के साथ हम भोड दे और हमारी मा बैन की सनमान रुका करे और भाई बैन जो भाईयों को उटा के मारा जा रही है ऐसे नहीं ना मारा जाए यह पुरा तरफ पुरे तरिक से हम देखेंगे और जो भायों को मारा जा रही है वो स्रेफ उनकी बेटा नहीं है उनकी भाई नहीं है वो मेरा भी भाई है और मेरा भी बेटा समाने हम यह पूरे तरह से देखेंगे उनकी साथ ऐसे दुरगाटों ना फेसे ना अगटी हम उनकी साथ रहे के यह लड़ाई उनकी गार गार त दिवन्दे के सर्वगुन आपके अंदर है बले आप गरीब परिवार से हैं चलिए रिखाजी मेरी बहुत शुब कामना है आपको हिंबत के साथ आगे बढ़िए बहुत बहुत धन्यवार धन्यवार